जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का educationkey86 में। रुख करते हैं बिहार की तरफ। चैनल पे नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हर वो वैकेंसी का लेटेस्ट अपडेट आप लोगों तक पहुंचाने का एक छोटा सा प्रयास किया जाता है। आप सभी को बता दें कि बिहार एक ऐसा प्रदेश बन रहा है जहां पर नौकरियां बांटी जा रही हैं और वो भी सरकारी। जी हाँ, आपको बता दें कि हर एक विभाग को बहुत ही तेजी से यहाँ पर नौकरी देने का यहाँ पर अपडेट दिया जा रहा है। आपको बता दें कि अब शिक्षा विभाग के बाद स्वास्थ्य विभाग में भी करीब करीब डेढ़ लाख नौकरियां आने वाली हैं। अब इसका अपडेट मैं नहीं दे रहा हूँ, ये अपडेट दे रहे हैं खुद प्रोफेसर चंद्रशेखर, जो कि बिहार के शिक्षा मंत्री हैं। तो सर वो तो शिक्षा मंत्री हैं, वो बिहार के स्वास्थ्य विभाग के बारे में कैसे बता सकते हैं? बिल्कुल बता सकते हैं, क्योंकि एक मीटिंग हुई है इनकी और ये मीटिंग के बाद यहाँ पर शिक्षक दिवस के अवसर पर, जी हाँ ये शिक्षा दिवस है, नॉट शिक्षक दिवस, शिक्षा दिवस के अवसर पर यहाँ पे इन्होंने बोला है कि बिहार जो है यहाँ पर 10 लाख नौकरी और 10 लाख रोजगार बांटने वाला गिनीज वर्ल्ड बुक रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज कर, करने जा रहा है, जिसमें से हम लोगों ने अभी तक 5 लाख नौकरियों का नियुक्ति पत्र बांट दिया है। जाहिर सी बात है कि हर एक विभाग जो है यहाँ पे कार्यरत है और हर एक विभाग जो है इसके ऊपर तत्पर है। हर एक विभाग में वैकेंसीज भी आई हुई है जिसकी प्रक्रियाएं चल रही हैं। लेकिन अगर हम बात करें नियुक्ति पत्र की, तो यहाँ पर सबसे ज़्यादा नियुक्ति पत्र शिक्षा विभाग ने बांट दिया है। फिर स्वास्थ्य विभाग में ही एएनएम और जीएनएम की नियुक्ति पत्र बांटे गए हैं। यही नहीं, जो पुरानी वैकेंसीज रुकी हुई थी उन सभी वैकेंसीज के रिजल्ट दिए जा चुके हैं। आप लोग खुद जाकर BPSC के वेबसाइट्स पे भी देख सकते हैं। जो पुरानी वैकेंसीज थी उन सब के इंटरव्यू क्लियर हो रहे हैं, उन सब के नियुक्ति पत्र भी मिल रहे हैं इंटरव्यू के बाद। तो ये बिहार जो है ऐसे में यहाँ पर 5 लाख नौकरी दी जा चुकी है। स्वास्थ्य विभाग की बात कर रहे थे जब ये, तो इन्होंने कहा कि 1.5 लाख बहाली अभी होने वाली है यहाँ भी, तो 1.5 लाख पदों पर नियुक्ति होने वाली है। तो जो भी छात्र स्वास्थ्य विभाग की तैयारी करते हैं या उनकी जो क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है उनको अब तैयार रखिए, क्योंकि यहाँ पर देखिएगा तो शिक्षा विभाग के छात्रों को लेकर जो अपडेट दिया गया बहुत ही तेजी से और फटाफट किया गया, जिसमें कि यहाँ पर जो है आप लोगों का नियुक्ति पत्र दे दिया गया, ज्वाइनिंग करा दिया गया। मतलब कि 1 से 2 महीने के अंदर में किसी को नहीं पता था कि मेरी किस्मत बदलने वाली है, मुझे सरकारी नौकरी लगने वाली है। तो अब ऐसा ही ये विभाग करने जा रहा है। और देखिए, फर्जीवाड़े से घुसने का कोशिश मत कीजिए, क्योंकि फर्जीवाड़े से जो जो लोग घुसे हैं शिक्षक भर्ती में उनको बाहर किया जा रहा है। और ये चीज़ें एक दिन में क्लियर नहीं हो रही हैं, ये आपका 60 साल में कभी भी ऐसा लगेगा इनको, जब तक नौकरी रहेगी आपकी, कि हाँ ये फर्जी स्टूडेंट है, उसी समय आपको बाहर किया जाएगा, आपको जांच पड़ताल करके आपको उसी समय बाहर कर दिया जाएगा। तो ये ध्यान में रखिएगा। अब स्वास्थ्य विभाग यहाँ पर लेकर आ रही है आपको लिए यहाँ पर 1,50,000 की नौकरी, इसकी तैयारी चल रही है। एक विज्ञापन से 1,20,000 शिक्षकों की हमने नियुक्ति कराई है, ऐसा इनका कहना है। बिल्कुल और ये रिकॉर्ड बना चुका है। इसे गिनीज बुक के स्थान में दिया जाना चाहिए। अब सरकारी स्कूल में जल्द ही प्रधानाध्यापकों की भी नियुक्ति हम करेंगे। अब यहाँ पर देखिए हेडमास्टर्स की भी नियुक्ति होने जा रही है दोस्तों। और एक्चुअली मैंने आपको इसके बारे में पहले भी अपडेट दिया था। BPSC की ही ये जो है संस्था है जो कि हेडमास्टर्स की वैकेंसीज कंडक्ट कराई थी, जहाँ पर चालीस हज़ार की वैकेंसी में मात्र चार सौ इक्कीस छात्र ही सेलेक्ट हुए थे। तो ये अपने आप में थोड़ा सा तो दिक्कत वाला बात है, क्योंकि इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया ही कुछ अलग होती है। तो जो लोग ऐसे हैं जो कि अब एक्सपीरियंस्ड हैं और वो लोग यहाँ पे हेडमास्टर्स बनना चाहते हैं डायरेक्टली, तो BPSC के एग्जाम देकर जो है यहाँ पर नियुक्ति कर सकते हैं। शिक्षा मंत्री ने कहा कि गुरुओं को, है ना, गुरुओं की इंक्वायरी ठीक नहीं है, लेकिन लगता है कुछ गड़बड़ी हुई है, इसलिए गुरुओं की इंक्वायरी हो रही है। उन्होंने शिक्षकों को कहा है कि जो गलती हुई है उसे भूल जाइए और बच्चों को सर्वश्रेष्ठ शिक्षा दीजिए। जी हाँ, यहाँ पर जो है भले ही आप लोगों का जो है ज्वाइनिंग थोड़ा सा डिले हुआ, जो कि नियोजित शिक्षक थे, है ना, लेकिन अगर आप लोगों को यहाँ पर जब सरकारी कर्मचारी बनाया जा रहा है तो अब आप लोगों से इन्होंने रिक्वेस्ट किया है कि जो बच्चों को शिक्षा है गुणवत्तापूर्ण दीजिए, ताकि जो है यहाँ पर शिक्षा के साथ कोई भी हम लोग समझौता नहीं करें बिहार में। आगे इन्होंने कहा है कि शिक्षा किसी जाति की दास नहीं है। उन्होंने कहा कि राम ने जिसे झूठे बेर खियाए और उसी सबरी ने सनातन को मंदिर में जाने को रोकने जा, रोके जाने को कहा। तो ये सब बातें यहाँ पे देखिए थोड़ा सा पॉलिटिकल हो गया, इस बात को हम लोग डिस्कस नहीं करेंगे। लेकिन आपके लिए खबर अच्छी आ रही है कि यहाँ पर जो है जो अपडेट आ रहे हैं नई भर्तियों को लेकर, यहाँ पे हेडमास्टर्स की भी नियुक्ति आपको देखने को मिलेगी इसी महीने, और डेढ़ लाख नौकरियाँ भी आपको देखने को मिलेगी इसी महीने नवंबर में ही। जी हाँ दोस्तों, ये नवंबर का महीना आपके लिए नौकरी का महीना होगा, इसलिए थोड़ा सा तो थोड़ा सचेत रहिए। यहाँ पर शिक्षा मंत्री बोले हैं कि अब शिक्षा विभाग के बाद बारी है स्वास्थ्य विभाग की और हेडमास्टर्स की। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब एक सूचना और आपको यहाँ आ रही है दोस्तों, जो कि आज के दैनिक जागरण खबर से ये अपडेट आ रही है कि देखिए जितने लोग अभी BPSC से नियुक्ति कर रहे हैं, यानी कि टीचर रिक्रूटमेंट जो BPSC का चल रहा है, इसके माध्यम से जो भी चयनित शिक्षक बनेंगे, अगर उन्होंने यूनियन बनाया, यूनियन यानी कि संघ बनाने का कोशिश किया, क्योंकि ये नियमावली में भी आपकी मेंशन की गई है, तो आपको बता दें कि अगर संघ बनाया गया तो नियुक्ति उनकी रद्द कर दी जाएगी। ठीक है, यानी कि सरकार के आपको विरुद्ध नहीं जाना है, सीधी सी बात है, क्योंकि यहाँ पे सरकार जो है आपके कहने पे ही ये सारी फैसिलिटीज आपको दे रही है। शिक्षा विभाग ने बिहार लोक सेवा आयोग के चयनित शिक्षकों को चेतावनी सीधे सीधे दी है, किसी तरह का संघ या मंच बनाया गया, ऐसा करते पाया गया तो उनकी नौकरी जाएगी।
यह चेतावनी शिक्षा विभाग ने शनिवार को नवनियुक्त शिक्षकों को दी है। यहाँ पर दोस्तों आपको बता दें कि विभागीय आदेश में कहा भी गया है कि यह बात संज्ञान में आई है कि आयोग से चयनित शिक्षक शिक्षिका बबीता चौरसिया ने माध्यमिक और उच्च माध्यमिक BPSC शिक्षक भर्ती को लेकर संघ नामक संघ बनाया है, यानी कि एक यूनियन बनाया है, हो सकता है कि ग्रुप बनाया होगा इन्होंने, उसका लेटर पैड छपवाया है। अच्छा, ये ग्रुप ही नहीं है, इसके साथ साथ इसका लेटर पैड भी छपा है। बबीता चौरसिया उक्त संघ की अध्यक्ष भी हैं। उनसे विभाग ने स्पष्टीकरण मांगा है कि क्यों ना आपके ऊपर ये जो है हम कार्रवाई करें, है ना, ये आपकी औपबंधिक नियुक्ति पत्र रद्द की जाए। तो ये जो है नोटिस मांगा गया उनसे कि आपके ऊपर बताइए क्यों नहीं हम लोग कार्रवाई करें, इसका एक जो है कानूनी जो है तरीके से आकर आप इसका जवाब दीजिए कि हम आपके ऊपर औपबंधिक नियुक्ति पत्र रद्द किया जाए, ये हम आपके ऊपर इसके ऊपर कार्रवाई क्यों नहीं करें, ये स्पष्टीकरण मांगा गया इनसे। और इस तथाकथित संघ के मामले में, क्योंकि ये अभी तक रजिस्टर्ड नहीं है इसलिए इसको तथाकथित कहा जा रहा है, तो ये संघ के मामले में गंभीरता से लेते हुए शिक्षा विभाग ने कह दिया है कि इस प्रकार का किसी भी संघ को तुरंत अमान्य करार दिया जाए और आगे ऐसा कोई भी संघ या मंच स्थापित करते हुए कोई शिक्षक पाए गए तो उनकी तत्काल नियुक्ति रद्द कर जाएगी और ये आपके नियमावली में डाला जाएगा। ये आपको बता दें कि ये नियमावली में पहले से ही वर्णित है, कुछ शब्द हैं ऐसे मैंने पढ़ा है कहीं, ठीक है। तो उस चीज़ को लेकर कि अगर आप लोग यहाँ पे यूनियन बाजी हो रहा है तो इस बात का ध्यान रखिएगा, आपका नौकरी जा सकता है। लेकिन अपने आप में एक तरह से ये सरकार गलत भी कर रही है, किसी के ऊपर अगर देखा जाए तो तानाशाही रवैया तो नहीं अपनाया जा सकता है। सरकार अपनी कहीं आगे चलकर मनमानी करने लगे, बोले कि नहीं हम तुमको सैलरी जो बोले थे उस सैलरी में कटाव करके हम लोग जो हैं यहाँ पे दूसरा सैलरी देंगे, कम सैलरी देंगे, तो फिर क्या होगा, फिर तो संघ बनेगा ना, क्योंकि नियमावली वहाँ पे जब रद्द होगी, नियमावली का साथ छेड़छाड़ होगा, तो यहाँ पे भी ये लोग संघ बनाएंगे, यूनियन बनाएंगे, ताकि इस चीज़ के लिए लड़ा जा सके, कोर्ट में जाकर, सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट तक जाया जा सके। तो ये सारी चीज़ें हैं यहाँ पे। तो फिलहाल अभी इन सभी चीज़ों को लेकर ये अपडेट आया है जो कि हमने आप तक साझा किया है दोस्तों। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, लेकिन एक और नई वैकेंसी के साथ, नए अपडेट के साथ मिलेंगे जल्द ही आप लोग के लिए नए अपडेट में। फिलहाल अभी के लिए इतना ही। जय हिंद।